प्रणाम everyone. Today we will start unit 2 chapter 1 After a Bath. After my bath I try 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 to wipe myself till I am dry dry dry. इस पोएम में एक बच्चा नहाने के बाद क्या फीलिंग्स एक्सप्रेस करता है ये बताया गया है। बच्चा ये कहता है कि मैं नहाने के बाद ट्राई करता हूँ खुद को पोंछने की। मैं तब तक खुद को पोंछने की कोशिश करता हूँ जब तक मैं पूरी तरह से सूख नहीं जाता। मीन्स मैं पूरी तरह से ड्राई होने तक खुद को पोंछता हूँ। Hands to wipe and fingers and toes and two wet legs and a shiny nose. Means मैं अपने हाथों को पोंछता हूँ और अपनी फिंगर्स मीन्स हाथ की उंगलियों को और टोस मीन्स पैर की उंगलियों को पोंछता हूँ। उसके बाद में मैं अपने दोनों गीले पैरों को पोंछता हूँ और फिर मैं अपनी नोज़ को पोंछता हूँ। नोज़ पे जब हम नहाते हैं तो पानी लगता है, तो पानी लगने से नोज़ चमकने लगती है, तो इसीलिए वो बच्चा कह रहा है कि शाइनी नोज़ मीन्स वो जो गीली होने से नोज़ शाइनिंग करने लगी है उसको पोंछता है बच्चा। Just think how much less time I had take if I were a dog and could shake shake shake. बच्चा कहता है कि ज़रा सोचो मुझे कितना कम समय लगता है यदि मैं एक डॉग होता। मैं भी अपनी बॉडी को नहाने के बाद शेक करता और मैं ड्राई हो जाता। जैसा कि आपने देखा होगा कि जो डॉग रहते हैं वो जब नहाते हैं, नहाने के बाद में जब डॉग अपनी बॉडी को शेक करते हैं तो वो ड्राई हो जाते हैं, उनकी जो स्किन होती है उससे सारा पानी सूख जाता है।